हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया विज्ञान के पेपर के यहाँ पे हम हल आप सभी को बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पेपर है। इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर देखें और आप इसको पेपर से एक दिन भी देख के आप पहले चले जाते हैं तो आपको गारंटी देते हैं कि आपको मैक्सिमम सवाल जो यूपी बोर्ड के द्वारा पेपर वायरल किया गया है इसी में से आने वाला है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जितने भी पेपर वायरल किए जाते हैं उससे आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम सवाल आते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका पूर्णांक बता दिया गया है कि टोटल जो विज्ञान का पेपर रहेगा 70 नंबर का पूर्णांक रहेगा और आपको समय मिलेगा पेपर को हल करने के लिए 3 घंटा 15 मिनट संपूर्ण समय मिलता है। इसके कुछ यहाँ पे निर्देश दिए जाते हैं, चलिए आपको निर्देश सभी बता देते हैं। पहला निर्देश है कि प्रारंभ के जो 15 मिनट रहेगा आपको इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय मिलेगा। और यहाँ पे देखिए कि प्रश्न पत्र, फ्रेंड्स एक चीज़ बताते हैं कि विज्ञान के जो निर्देश दिए रहते हैं इसको आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए कि इसमें कई उपखंड होते हैं जो आपको पहले से जानना आवश्यक है। देखिए इसमें दो खंड है, खंड अ और खंड ब है। अब देखिए तीसरा निर्देश को थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा आप लोग कि खंड अ तथा खंड ब जो है तीन उपखंडों, देखिए आपको बोला था ना कि उपखंड क, उपखंड ख और उपखंड ग में विभाजित है, तो ये तीन उपखंडों में विभाजित था। आपका अगला है कि प्रश्न पत्र के जो खंड अ है, ठीक है, उसके बहुविकल्पी जो प्रश्न होते हैं उसे ओ एम आर सीट पर उसका आंसर देना रहेगा। और ओ एम आर सीट एक बार भर लेते हैं तो उस पर आपको किसी प्रकार का काट पीट नहीं करना है, ठीक है। जो ओ एम आर सीट भरना रहेगा आप नीला पेन या काला बाल पॉइंट से भर सकते हैं। देखिए चौथा है कि खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न जो रहेगा एक एक नंबर का रहेगा, ये सभी आपको तो पता है। और खंड ब जो होगा वर्णात्मक प्रश्न रहेगा। अगला निर्देश है कि प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके अंक निर्धारित किए गए हैं। अगला कि खंड ब के प्रत्येक उपखंड के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक उपखंड नए पृष्ठ से प्रारंभ कीजिएगा। देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कॉपी लिखते समय इस पॉइंट को आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि जब भी आप उपखंड स्टार्ट कीजिएगा नया तो उसको अगले पेज पे ही स्टार्ट कीजिएगा, उस पेज को छोड़ दीजिएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे निर्देश में साफ-साफ आपको बताया गया है। अगला निर्देश है कि सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है, ठीक है। चलिए अब आपको प्रश्न हल कराते हैं। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। हंड्रेड परसेंटेज आपको पेपर में देखने के लिए जरूर मिलेगा, ठीक है।
देखिए खंड अ के जो बहुविकल्पी प्रश्न है उसमें उपखंड क देखा जाए और देखिए यहाँ पे एक एक अंक निर्धारित किया गया है, इसके सामने प्रश्न के सामने ये आपको इस तरह लिखा मिलेगा। पहला प्रश्न आपका है कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ पारदर्शी जो माध्यम जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोली है कहलाता है। तो पहले नंबर देखिए यहाँ पे गोली शब्द है और क्या है, पारदर्शी है, तो इसे क्या कहेंगे, गोली दर्पण कहेंगे, त्रिज्या कहेंगे, गोली लेंस कहेंगे या समतल दर्पण कहेंगे। तो इसे क्या कहा जाता है, तो गोली दर्पण कहा जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आप याद कर लीजिए इस प्रश्न को। अगला देखिए कि दंत विशेषज्ञ मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो चिकित्सा में जो डॉक्टर होते हैं दांत को दंत विशेषज्ञ द्वारा मरीजों के दांत को देखने के लिए जो दर्पण प्रयोग किया जाता है वो हमेशा याद रखिएगा अवतल दर्पण होता है। कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण होता है। तो इसमें ऑप्शन में देख लीजिए, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे जरूर याद रखिएगा, ये भी आपका एक नंबर का प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए कि किसी उत्तल लेंस के सामने टू एफ और अनंत के बीच कोई बिंब रखा गया है, इसका प्रतिबिंब बनेगा। तो इसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, तो ये बताना है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि वस्तु को कहाँ पे रखा गया, उत्तल लेंस के सामने टू एफ दूरी पर रखा गया है। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कहाँ पे रखा, अनंत, ठीक है, टू एफ और अनंत के बीच में वस्तु को रखा गया है। तो वस्तु का प्रतिबिंब आप सभी को कई बार बताया है कहाँ पे बनता है, तो ये बनता है वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु से छोटा बनता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, इसे भी याद रखिएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या है आपका चौथा नंबर का, कि मानव नेत्र, ठीक है, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तु को फोकसित कर सकता है। ऐसा हो पाने का कारण है, देखिए ये एक नंबर का है, किसके कारण ऐसा संभव है, तो देखिए जरा दृष्टि दोष में होता है, ठीक है। चलिए अगले ऑप्शन को देखते हैं। देखिए बी ऑप्शन को देखिए, समंजन उसे कहते हैं या उसे क्या कहते हैं, निकट दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष, ठीक है। तो चलिए प्रश्न को एक बार और पढ़ के समझाते हैं जिससे आपको इसका आंसर रटने की जरूरत न पड़े। देखिए प्रश्न में जब आप ध्यान से पढ़ेंगे कि मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करती है, विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित करती है, तो ऐसा हो पाने का कारण होता है। तो देखिए इसमें आपको ऑप्शन में समंजन है ना, तो इसे क्या बोला जाता है, इसे समंजन बोला जाता है, ठीक है। तो इसे समंजन याद रखिएगा। तो इसका मतलब चौथे का सही जवाब क्या हो जाएगा, समंजन, ठीक है। ऑप्शन चलिए दिखाते हैं। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसे आप याद जरूर रखिएगा, ठीक है। आप देख लीजिए बी वाला ऑप्शन करेक्ट है।
अगला देखिए पांचवा नंबर का कि कॉलम ए में दिए गए राशियों का सुमेलन कॉलम बी में दिए गए एसआई मात्रकों से सही विकल्प चुनिए। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, विद्युत विभवांतर का मात्रक क्या होता है, तो वोल्ट होता है। तो चलिए इसमें देखिए, देखिए यहाँ पे ए कॉलम दिया है, यहाँ पे बी कॉलम, तो इसमें देखना कि इसका मात्रक कौन सा उसमें मिलान करना है। जैसे विद्युत विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है, तो इसमें देखिए वोल्ट यहाँ पे है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, पहले का चौथा, तो इसमें पहले का चौथा देखिए कौन कौन सा ऑप्शन है, देखिए पहले का चौथा ये है और ये तो पहले का चौथा है नहीं, तो ये वाला कट जाएगा, यहाँ से ये कट जाएगा। अब या तो ए सही हो सकता है या डी सही हो सकता है। फिर इसके अलावा देखिए विद्युत धारा का मात्रक, तो विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, तो इसको क्या करेंगे, फर्स्ट से मिलाएंगे, यानी दूसरा का फर्स्ट। देखिए दूसरा, दूसरा का क्या है, फर्स्ट है, तो दूसरा का ये सेकंड हो गया, तो ये ऑप्शन तो गलती हो गया, तो आपका सही कौन सा होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लेकिन चलिए यहाँ पे सबको मिला के बता देते हैं, इसके मात्रक को आप जरूर याद रखिएगा। विद्युत शक्ति का मात्रक क्या होता है, वाट होता है, और प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। ये सभी आपको बताए हैं, ये सभी मात्रक आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब चलिए आपके सामने अगला नंबर का देखिए, छठा नंबर का सवाल है कि दो चालक तार जिनके पदार्थ की लंबाई तथा व्यास समान है, किसी विद्युत परिपथ में पहले उसे क्या किया जाता है, श्रेणी क्रम में और फिर पार्श्व क्रम में संयोजित किया जाता है। श्रेणी क्रम तथा पार्श्व संयोजन में उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात आपको बताना है कि उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात क्या होगा, ठीक है। देखिए यहाँ दो चालक है तो इसका मतलब दो आपका क्या हो जाएगा, प्रतिरोध हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको लगा के आपको बता देते हैं, जिससे आपको रटने की जरूरत न पड़े इस प्रश्न को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका क्या है, दो प्रतिरोध इस तरह है, इस तरह क्या है आपका दो प्रतिरोध है। तो ये मान लीजिए इसका आर है, ये इसका आर है। यहाँ पे देखिए इसकी लंबाई और व्यास का है दोनों समान है, तो यहाँ प्रतिरोध क्या होगा, दोनों का समान होगा। अब देखिए जब इसे श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, श्रेणी श्रेणी क्रम में तो तुल्य प्रतिरोध आर बराबर क्या हो जाएगा, तो चलिए श्रेणी क्रम में जोड़े तो इसको आर वन मान लेते हैं। तो ये आर आर है ना, तो श्रेणी क्रम में दोनों प्रतिरोध को जोड़ दिया जाता है, तो आर प्लस आर बराबर कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। देखिए पहले श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, फिर इसके बाद में करा है पार्श्व क्रम। पार्श्व क्रम का मतलब होता है समांतर क्रम, इसे समांतर क्रम में भी जोड़ लेते हैं। देखिए समांतर क्रम, समांतर क्रम का तुल्य प्रतिरोध को वन अपान are to मान लेते हैं। तो देखिए one upon R plus one upon क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। देखिए एक एक कितना हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक एक दो हो जाएगा, दो बटा के आर हो जाएगा। वन अपान are to है तो are to बराबर क्या हो जाएगा, ये जब पलटेंगे तो इधर का ये मान पलट जाता है तो आर बटा के टू हो जाता है। तो इसका मतलब हुआ कि श्रेणी क्रम में आपका तुल्य प्रतिरोध टू are हुआ, समांतर क्रम में क्या हुआ, are to बराबर आर बटा के टू। अब देखिए अनुपात किसमें पूछा है, श्रेणी क्रम तथा पार्श्व संयोजन में उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात पूछा है ना। तो ऊष्मा बराबर देखिए एच बराबर फार्मूला क्या होता है, we square आर अपान टी होता है, ठीक है, और प्रति सेकंड यानी समय का मान भी बराबर है। तो देखिए जब आप श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे और समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो उसके प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो प्रतिरोध के क्या है, इन्वर्सली है। या इस तरह आप देखेंगे तो देखिए श्रेणी क्रम में उष्मा क्या हो जाएगा, श्रेणी क्रम में उष्मा एच बराबर क्या हो जाएगा, तो श्रेणी क्रम में चलिए एच वन मान लेते हैं, वोल्टेज समान होगा, आर वन का मान कितना है टू आर है, तो यहाँ पर टू आर रखिएगा और यहाँ पर टी रहने दीजिएगा। फिर जब समांतर क्रम में जोड़ेंगे, समांतर क्रम में तो उष्मा क्या हो जाएगा एच टू, देखिए भी स्क्वायर अपने जगह पे, अब इस आर के जगह पे कितना रखना है आपको, आर बटा के टू, यानी कि आर बटा के टू यहाँ पे टी रहेगा। अब यहाँ पे देखिए बटा के बटा दे दिया, तो आप क्या करेंगे कि भी स्क्वायर ये दो ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा two V square T upon R हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ये पलट जाता है, दो ऊपर चला जाएगा, आर अपने स्थान पर रहेगा। आपको श्रेणी क्रम तथा समांतर क्रम में उष्माओं का अनुपात पूछा है, तो H one upon H two बराबर क्या हो जाएगा, तो एच वन का ये है आपका V square T upon two R, और ये इसमें कितना आया है two V square T upon R. अब क्या करेंगे, देखिए V square T upon two R, ये गुणा हम करेंगे तो ये पलट जाता है भिन्न, आर ऊपर चला जाएगा, ये क्या हो जाएगा टू वी स्क्वायर टी नीचे आ जाएगा। देखिए भी, ये भी स्क्वायर से भी स्क्वायर, टी से टी कट जाएगा, ये कट गया, आर से आर कट जाएगा, तो कुल मिला के आपका कितना होगा, तो देखिए ऊपर यहाँ पे एक बच रहा है और नीचे दो और दो, दो दूना के चार, अनुपात में लिखेंगे इसे तो कैसे लिखेंगे, एक अनुपात है चार। तो इस सवाल को थोड़ा सा आप ध्यान जरूर दीजिएगा कि जब इस प्रकार सवाल आए तो आपको इस प्रकार से लगा के ही हल कीजिएगा। और इसका अनुपात कितना है, एक अनुपात चार, तो इसका सही जवाब चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन में सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सवाल को आप जरूर लगाइएगा और ऑप्शन लगाते समय भी ध्यान दीजिएगा कि चार अनुपात एक भी दिया है, लेकिन आपका आंसर क्या होगा, एक अनुपात चार होगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए सातवां नंबर का है कि किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका क्या होता है, परिनालिका होता है। इस परिनालिका के अंदर पूछ रहा है, जैसे यहाँ पे तार लपेटा जाता है और इसे बैटरी से एक जोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो इस परिनालिका के अंदर पूछ रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा, तो ऑप्शन देखिए शून्य होता है, इसके सिरे की ओर जाने पर घटता है, इसके सिरों की ओर जाने पर बढ़ता है, सभी बिंदुओं पर समान होता है। देखिए परिनालिका के अंदर जो होता है, इसके भीतर जो होता है, सभी बिंदुओं पर जो होता है चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, एक समान होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही है। किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र जो होता है सभी बिंदुओं पर एक समान होता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट था। अब देखिए यहाँ से आपका स्टार्ट होता है उपखंड ख, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न ही है, एक एक नंबर का है, इसीलिए इसके जो निर्देश दिए रहते हैं निर्देश को पहले ही आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए बेंजीन का संरचनात्मक सूत्र पूछा, यहाँ पे इसका ऑप्शन दे चुका है। तो देखिए यहाँ पे बेंजीन का पहले फार्मूला भी डायरेक्ट याद रखिएगा कि बेंजीन का फार्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स होता है, इसे भी आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे छः कार्बन होता है, छः कार्बन देखिए आपका बटा एक दो तीन चार पाँच छः बटा है, लेकिन इसमें हाइड्रोजन सही नहीं बटा है, तो इसका सही जवाब ये नहीं होगा, ठीक है। देखिए ऑप्शन को, अगले ऑप्शन को ध्यान दीजिएगा, तो अगले ऑप्शन में देखिए हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो ये ऑप्शन तो इसी तरह नहीं होगा, इसलिए कि छः ही हाइड्रोजन होना चाहिए, हाइड्रोजन की संख्या देखिए बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, इसी तरह ये कट जाएगा। यहाँ भी हाइड्रोजन की संख्या देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ छः से अधिक हो गया तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे होगा क्या, देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः छः आपका कार्बन भी है, और इसमें जो इसकी संरचना है प्रत्येक प्रत्येक कार्बन के साथ एक एक हाइड्रोजन को बांटा गया है, जबकि इस ऑप्शन में देखिए यहाँ पे एक कार्बन के साथ में दो हाइड्रोजन को बांट दिया गया था ना, इसलिए ये वाला ऑप्शन नहीं सही था। तो ऑप्शन कौन सा था सही है होगा आपका सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, इसलिए कि जितने कार्बन है प्रत्येक कार्बन के साथ में एक एक हाइड्रोजन रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सी वाला ऑप्शन सही है ना, तो यहाँ पे नीचे इसका ऑप्शन भी दिया है ए बी सी, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आप इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपको नौ नंबर का जो सवाल है यहाँ पे क्या है कि निम्नलिखित में से समजातीय श्रेणी आपको बताना है कि समजातीय श्रेणी क्या है। यहाँ पे आपका ऑप्शन है, ऑप्शन को ध्यान से देख के ही समजातीय श्रेणी बताइएगा। देखिए आपको क्या है कि आपको बताते हैं कि समजातीय श्रेणी पहचानने का ट्रिक एक होता है, उसको बस आप ध्यान दीजिएगा। देखिए कार्बन कार्बन के बीच में यदि सी एच टू का अंतर आने लगता है ना, सी एच टू का अंतर आएगा तो क्या हो जाएगा, समजातीय श्रेणी के अंतर्गत आ जाएगा। अब चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे दो कार्बन है, यहाँ पे एक कार्बन है, तो दो में से एक गए एक, यानी एक कार्बन बचेगा, और छः गो हाइड्रोजन, इधर चार गो हाइड्रोजन, तो छः में चार गए दो, यानी कि दो हाइड्रोजन। इसका मतलब ये हो जाएगा आपका समजातीय श्रेणी के अंतर्गत आएगा। ये क्या होगा आपका, पहले वाला समजातीय श्रेणी के अंतर्गत आएगा। जबकि अगला देखिए, देखिए एक कार्बन यहाँ पे है, एक कार्बन यहाँ पे है, तो एक में से एक गया, यानी कि आपका कार्बन की संख्या बचेगा ही नहीं। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, देखिए यहाँ पे देखेंगे तो एक कार्बन यहाँ पे, एक कार्बन यहाँ पे, कुल मिला के दो कार्बन, दो कार्बन में से एक कार्बन घटाएंगे तो एक कार्बन बचेगा। लेकिन हाइड्रोजन की संख्या देखिए, देखिए तीन एक चार गो हाइड्रोजन इधर है और तीन एक चार गो हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन में से हाइड्रोजन घटाएंगे चार में से चार, तो आपको हाइड्रोजन नहीं बचेगा, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन आपका नहीं हो सकता। यहाँ पे देखिए आपका एक कार्बन, इधर पे दो कार्बन, तो दो में से एक घटाएंगे तो एक कार्बन बचेगा। लेकिन यहाँ पे छः क्या है आपका, छः हाइड्रोजन है और इधर कितना हाइड्रोजन है, तीन एक चार गो हाइड्रोजन, तो घटाएंगे छः में से चार गो हाइड्रोजन तो कितना हाइड्रोजन बचेगा, दो। इसका मतलब ये भी आपका ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे देख लीजिए आप, यहाँ पे दो है आपका, ठीक है, और यहाँ पे कितना है, देखिए यहाँ पे यहाँ दो कार्बन है, यहाँ पे एक कार्बन, दो में से एक कार्बन घटाएंगे तो एक कार्बन बचेगा। लेकिन हाइड्रोजन की संख्या देखिए यहाँ पे ओ एच है, यहाँ पे ओ एच, तो ये तो बराबर है दोनों में, लेकिन यहाँ पाँच हाइड्रोजन, यहाँ पे तीन, तो कितना हो जाएगा आपका। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे आपका हो गया ना, अब यहाँ पे ओ एच ओ एच हो गया, और यहाँ पे देखिए पाँच में तीन घटाएंगे तो ये हो सकता है, तो ये सही होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए तीसरे वाले को थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा। यहाँ पे क्या है कि दो में से एक गया तो एक कार्बन हुआ, हाइड्रोजन यहाँ छः है, जबकि यहाँ पे चार घटेगा तो हाइड्रोजन, लेकिन इसमें एक ओ की अधिकता हो जा रही है ना, ओ यहाँ पे अधिक होने का ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, यानी पहले और चौथा होगा, ठीक है। तो पहला और चौथा ऑप्शन देखिए यहाँ पे नीचे दिया है कि संदर्भ विकल्प इसमें से कौन सा होगा, तो पहला और चौथा देखिए कहाँ पे दिया, तो पहला और चौथा ये बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा इस प्रश्न को थोड़ा सा एक दो बार देख के इसको क्लियर आप जरूर कर लीजिए, ठीक है। जैसे बताएं इस तरह क्लियर आप जरूर कीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर दसवां नंबर का है कि भू पृथ्वी की भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्वों या यौगिकों को कहते हैं, क्या कहते हैं, ये भी एक नंबर का है। तो पृथ्वी के भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्वों का क्या कहते हैं, तो उसे देखिए ऑप्शन दिया है, तो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे याद रखिएगा खनिज कहा जाता है। भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला जो यौगिक होता है उसे खनिज कहा जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, दांतों का क्षय कब प्रारंभ होता है, तो आपको बार बार बताएं कि दांतों का जो क्षय होता है यदि पाँच दशमलव पाँच से इसका जब पीएच मान होता है पाँच दशमलव पाँच से कम हो जाता है, क्या होता है, कम होता है, तब आपका दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। तो ऑप्शन देखिए, तो यहाँ पे दिया है कि मुंह का पीएच पाँच दशमलव पाँच से कम होता है तो आपका दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसे याद रखिएगा कि दांतों का क्षय जो होता है यदि पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से कम होता है तो उस समय दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे बारह नंबर का सवाल ध्यान दीजिएगा कि अभिकथन फर्स्ट, एक अभिकथन दिया है कि जिंक सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर जिंक सल्फेट तथा हाइड्रोजन गैस बनाता है, यह एक विस्थापन अभिक्रिया है। तो देखिए आपको यहाँ पे जैसे कह रहा है, कह रहा है कि जिंक और H two S O four sulphuric अम्ल आपस में क्रिया करता है तो Z N S O four बना रहा है, यानी Z N S O four आ रहा है और हाइड्रोजन के यहाँ से क्या कर रहा है, विस्थापित कर दे रहा है। तो इसका मतलब ये विस्थापन अभिक्रिया हुआ, तो ये कथन आपका सही है। जबकि सेकंड वाला है कि जिंक ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर जिंक ऑक्साइड बनाता है, जो कि ऐसा नहीं होता है, यानी ये कथन आपका क्या है, गलत है। यहाँ पे ऑप्शन ध्यान से पढ़िए कि दोनों कथन फर्स्ट तथा सेकंड सही है तथा तर्क सेकंड अभिकथन का सही स्पष्टीकरण है, ये गलत है ना, इसका ये स्पष्टीकरण थोड़ा नहीं दे रहा है, तो ये वाला कथन तो होगा नहीं। अभिकथन फर्स्ट तथा तर्क सेकंड दोनों सही है, परंतु तर्क अभिकथन का स्पष्ट स्पष्टीकरण नहीं है, ठीक है, ये भी नहीं होगा। अभिकथन फर्स्ट सही है परंतु तर्क जो सेकंड गलत कथन है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सही होगा। पहला कथन आपका सही है लेकिन सेकंड वाला कथन जो ये है ये गलत है, तो इसका मतलब अब अभिकथन फर्स्ट सही है परंतु तर्क सेकंड गलत है, ठीक है।
अब देखिए तेरह नंबर का सवाल है, इस सवाल को कैसे लगाएंगे, निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को पूरा करना है। यहाँ पे देखिए कैसे पूरा करेंगे, यहाँ बहुत सिंपल होता है पूरा करना, बस आपको दोनों पक्षों में मिलाना है और देखना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एन ए ओ एच है, तो देखिए एन ए है और यहाँ से ओ एच यानी एन ए ओ एच हो, मतलब कि एन ए ओ एच, तो यहाँ पे एन ए है और यहाँ से ओ एच इसमें है, C H three C double O H, तो C H three C double O H. अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको यहाँ पे खाली स्थान देना चाहिए जो कि यहाँ पे नहीं दिया है। यही ऑप्शन क्या हो जाएगा, यानी कि ये समीकरण आपका दोनों क्या पक्ष है, संतुलित है, तो इसके स्थान पे जो ये है यही रहना चाहिए, यहाँ पे खाली स्थान देना चाहिए। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये पूरा आपका जो समीकरण दिया है पूरा संतुलित है, ठीक है। आप मिला के देख लीजिए, पूरा समीकरण आपका संतुलित है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका खाली स्थान रहना चाहिए था जो कि यहाँ पहले से ही भर दिया गया है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए उपखंड ग स्टार्ट होता है, ये भी एक एक नंबर का रहेगा प्रश्न, और ये आपका जीव विज्ञान के सभी प्रश्न होंगे। देखिए यहाँ पे चौ-, चौदह नंबर का, अंतःश्वसन के दौरान वायु प्रवाह का सही मार्ग कौन सा है। देखिए वायु जो प्रवाह होता है आपके ग्रसनली में, तो क्या होता है, नासा द्वार पर नाक से होके जाता है, फिर आपके ग्रसनी से होके जाता है, फिर आपके कंठ से जाएगा, कंठ से होते हुए श्वास नली और कूपिकाएं में चला जाएगा। तो इसका मतलब इसका सही जो होता है पहले नासा द्वार, मतलब नाक में, नाक से आपके जो होता है उसके नीचे होता है ग्रसनली, उससे जुड़ा होता है तो ग्रसनली में जाता है। ग्रसनली से होते हुए आपका जो कंठ होता है वहाँ से जाता है, वहाँ से होता है श्वास नली जो होता है, श्वास नली से आपका वायु प्रवाहित होता है, जो कूपिकाएँ होती हैं उसमें चला जाता है। इसका सही आपका क्या होगा, ये क्रम आप याद रखिएगा कि जो वायु का प्रवाह जो होता है कैसे होता है, तो वो होता है नासा द्वार, ग्रसनी, ग्रसनी, कंठ और श्वासनली और कूपिका, इसके द्वारा होता है। इसके क्रम को जरूर याद रखिएगा। पंद्रह नंबर का देखिए कि निम्नलिखित कथन तथा कारण को पढ़कर दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर आपको क्या करना है, लिखना है, यानी बताना है। यहाँ पे आपका एक नंबर का है कथन है कि पिता से प्राप्त क्रोमोसोम से बच्चों के लिंग का निर्धा-, निर्धारण होता है, ठीक है। पहला तो कथन ये है, तो ये सही है कि पिता से प्राप्त जो यक्स वाई होता है तो पिता के जो क्रोमोसोम्स पाया जाता है वही ब-, अ, बच्चे का जो लिंग होता है उसको निर्धारण करने का काम कौन करता है, तो पिता के जो क्रोस-, क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है। ये कथन आपका सही है। दूसरा है कि मा-, मानव पुरुष में एक यक्स और एक वाई गुणसूत्र होता है, तो ठीक है, मानव में क्या होता है, एक यक्स होता है एक वाई होता है, और यही निर्धारण करता है उसके लिंग को कि आपका लड़का है कि लड़की है। तो ये पिता के ऊपर, तो दोनों कथन आपका क्या है, सही है, और एक दूसरे की सही व्याख्या भी कर रहा है। देखिए कथन और कारण दोनों सत्य हैं और कारण कथन का सही व्याख्या कर रहा है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है, सोलह नंबर का, विद्युत आवेग के प्रवाह की सही दिशा कौन सी है, ये एक नंबर का है। देखिए विद्युत जो प्रवाह होता है उसका सही दिशा कौन सा होता है, ठीक है। तो ये आपके सामने प्रश्न है, यहाँ पे ए बी सी डी दिया है। तो यहाँ पे देखिए कि इसका दोनों दिशाओं जो आपका होता है दोनों की दिशाओं एक समान होना चाहिए। यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से ये लाइन है, तो यहाँ से तीर भी इसी दिशा में, ये भी तीर इसी दिशा में, ये भी तीर एक ही दिशा में, इसकी दोनों की दिशा एक समान है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए अगले प्रश्न को देखेंगे, देखिए इसकी दिशा इस साइड है लेकिन इसकी दिशा अपोजिट है, तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ पे देखिए इस तीर की दिशा इधर है लेकिन इसका जो पोछ इस साइड है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। और नीचे वाले में देख लीजिए इसका मुंह इधर है लेकिन तीर की दिशा ये है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। इसमें दोनों तीर की दिशा और जो ये बनाया गया है दोनों की दिशा एक ही समान होना चाहिए, तभी जाके ये विद्युत धारा का सही दिशा को निर्धारण करता है, जो कि यहाँ पे वही चीज़ पूछा है आपसे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सत्रह नंबर का जो सवाल है कि थायरॉक्सिन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। आपको थायरॉक्सिन के बारे में बताना है कि कौन सा कथन आपका सही नहीं है। चलिए ऑप्शन को पढ़ते हैं। थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए लौह अयस्क आवश्यक है। अगला है कि यह शरीर में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसाओं के उपापचयन का नियमन करता है। सही कथन है ये, तो कथन सही है। थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए थायराक्स थायराइड ग्रंथि को आयोडीन की आवश्यकता होती है, यह भी कथन सही है। थायरॉक्सिन को थायराइड हार्मोन भी कहते हैं, यह भी कथन सही है। इसका मतलब है थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए लौह अयस्क की आवश्यकता पड़ती है, यह कथन आपका गलत है, जो कि यहाँ पे नहीं पूछा है तो नहीं का जवाब नहीं वाला होगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कि थायरॉक्सिन के बारे में जो कथन आपका सही नहीं है वही है कि थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए लौह अवश्य जो लौह आवश्यक होता है, यही कथन आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अट्ठारह नंबर का देखिए क्वेश्चन, निम्नलिखित चित्रों में ए बी सी किस क्रम में है, यानी कि देखिए आप ए किसको दिखाता है, ठीक है। तो यहीं पे आप सभी को हम बता देते हैं कि ए किसको दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है, जिससे आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ए, ए जो होता है बीज पत्र को दिखाता है, किसको, बीज पत्र को, इसको याद रखिएगा, ये बीज पत्र को दिखाता है। और ये जो होता है प्रांकुर को दिखाता है, और ये जो सी वाला भाग होता है मूलांकुर होता है, मूलांकुर, ठीक है। अब चलिए इस क्रम को इसमें देखते हैं, ऑप्शन में कौन सा क्रम दिया है। बीज पत्र, तो बीज पत्र, प्रांकुर और मूलांकुर, तो इसका मतलब सही जवाब क्या होगा, ए वाला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, इस क्रम को याद रखिएगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का सवाल क्या है आपका कि जनन की अलैंगिक विधि से उत्पन्न संतति में परस्पर अधिक समानता होती है क्योंकि, क्यों होती है। अब देखिए अलैंगिक जनन में ही केवल एक जनन भाग लेता है, ठीक है, ये कथन आपका क्या होगा, सही है।
अलैंगिक जनन में युग्म शामिल नहीं होता है, ये कथन भी आपका सही है, यानी अलैंगिक जनन में ही केवल एक जनन भाग लेता है, कथन सही है। अलैंगिक जनन में युग्म शामिल नहीं होता, यह भी कथन आपका सही है। जबकि अगला है कि अलैंगिक जनन लैंगिक जनन से पहले होता है, यह गलत कथन है। अलैंगिक जनन लैंगिक जनन के बाद होता है, यह भी कथन आपका गलत है। तो इसका मतलब पहला और सेकंड वाला सही है। ऑप्शन में देखिए तो पहला और सेकंड ये दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं, पहले कथन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए 20 नंबर का कि एक आहार ना एक आहार श्रृंखला में तीसरे पोषी स्तर पर हमेशा कौन आता है। तो जो आहार श्रृंखला है, आहार श्रृंखला के बारे में आप जरूर पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से आपके बोर्ड के एग्जाम में ज़रूर क्वेश्चन मिलेगा। तीसरे पोषण स्तर पर कौन आता है, तो तीसरे पोषण स्तर पर बता देते हैं आप सभी को, मांसाहारी आते हैं, मांसाहारी। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप देखिए शाकाहारी क्या है, अपघटक और उत्पाद, इन सभी टॉपिकों का आप जरूर पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, आपको इन टॉपिकों से जरूर बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए खंड ब वर्णात्मक प्रश्न है। अब यहाँ से स्टार्ट होता है चार चार नंबर के जितने प्रश्न रहते हैं। पहले आपका उपखंड क है, इसीलिए पहले बोले थे कि निर्देश जो दिए गए हैं उसको आप जरूर एक बार ध्यान से पढ़िए। अब खंड ब, इसमें भी आपके उपखंड क, उपखंड ख, उपखंड ग तीन भागों में बटा है। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न है कि दृष्टि दोष किसे कहते हैं या कितने प्रकार के होते हैं। इस प्रश्न को आप एकदम इंपॉर्टेंट करके तैयार कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि हमें आकाश में इंद्रधनुष केवल वर्षा के पश्चात ही क्यों दिखाई देता है। यहाँ पे जितने भी प्रश्न बताने वाले हैं सभी आपको बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज ये प्रश्न देखने के लिए 29 फरवरी को, ठीक है, मिलेगा। और इन प्रश्नों को आप छोड़ के मत जाइएगा, ठीक है, इन प्रश्नों को जरूर याद कर लीजिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहते हैं, ये कई बार आप लोगों को बता चुके हैं। ये भी आपका देखिए 4 नंबर का है, आपको चित्र बनाना रहेगा लेंस का, ठीक है, उत्तल लेंस का चित्र बनाएंगे और उस चित्र के माध्यम से इसे दिखाएंगे। ठीक है, इसी तरह अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण के दो दो उपयोग आप याद कर लीजिएगा, इसको भी आपको लिखना पड़ेगा। इन सभी जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स। ठीक है, अगला देखिए कि किसी 4 ओम प्रतिरोधों से प्रति सेकेंड 100 जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है तो प्रतिरोधों के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। ये भी प्रश्न आपको कई बार बता चुके हैं, इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए इस प्रश्न को, और यदि नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, इसका आंसर आपको जरूर बताएंगे। ठीक है, जबकि ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं, इसलिए सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। देखिए 20 ओम प्रतिरोधों की कोई विद्युत स्थिति 5 एम्पियर विद्युत धारा लेती है, 30 सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। ये भी आपका टोटल क्या है, दो प्रश्न पूछा गया, प्रत्येक दो दो नंबर का टोटल 4 नंबर के प्रश्न था आपका।
अगला प्रश्न देखिए कि दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती, इस प्रश्न को तैयार कीजिए। साथ में चुंबक, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुणों के बारे में आपको लिखना है, ये भी आप प्रश्न को तैयार कर लीजिए। साथ में किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्थित विद्युत धारावाही चालक पर आरोपित बल कब अधिकतम होता है, ये भी आपको प्रश्न को तैयार करना है। ठीक है, तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अथवाला है कि फ्यूज तार विद्युत संधारित्रों का बचाव किस प्रकार से करता है, इंपॉर्टेंट एकदम क्वेश्चन है, 29 फरवरी का सब एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सब है। ठीक है फ्रेंड्स, धारावाही परिनालिका के उपयोग द्वारा किन अवस्थाओं में अस्थायी विद्युत चुंबक प्राप्त किया जाता है, परिपथ आरेख खींचकर उत्तर की पुष्टि कीजिए। टोटल ये 6 नंबर का प्रश्न है, तो अथवा में करके इस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में 29 फरवरी को मिलेगा। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन आप सभी को कई बार करा चुके हैं, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को बता दे रहे हैं। देखिए उपखंड ख है, उपखंड ख में देखिए आपका पांचवा नंबर, ये भी आपका 4 नंबर का क्वेश्चन है। पहला प्रश्न है कि तनु सल्फ्यूरिक अम्ल दानेदार जिंक के साथ अभिक्रिया करता है, ये समीकरण को आप जरूर तैयार कीजिए। साथ में अगला समीकरण तैयार कीजिए आप कि तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मैग्नीशियम पट्टी के साथ अभिक्रिया करता है, इस समीकरण को भी तैयार कीजिए। इसके साथ आपको क्या तैयार करना है कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से संयोग करके अमोनिया बनाता है, सबसे इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न है कि हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। ये जितने भी प्रश्न हैं इन प्रश्नों को आप पूरा एकदम हंड्रेड परसेंटेज तैयार कर लीजिएगा। आपको फिर बता दे रहे हैं कि ये 29 फरवरी का जो आपको विज्ञान का पेपर है उसमें मैक्सिमम सवाल जो बता रहे हैं यही सब सवाल देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, छठवां नंबर, निम्नलिखित का कारण आपको बताना है। टोटल कितने नंबर का है, 4 नंबर का है। पहला, इसको भी आपको याद रखना है कि प्लेटिनम जो होता है सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है, तो एक कारण बताना है कि क्यों किया जाता है। अगला कि निष्कर्षण प्रक्रम में कार्बोनेट एवं सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है, इस प्रश्न को साथ में आप जरूर तैयार कीजिए। अब देखिए आगे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एकदम है, ये भी आप प्रश्न को तैयार कर लीजिए कि सहसंयोजन आबंध किसे कहते हैं, सहसंयोजी आबंध के दो लक्षण के बारे में आप लिखिए। तो सहसंयोजी आबंध आप जरूर तैयार करके जाइएगा। अगला है कि निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम, आईयूपीएसी नाम लिखना बताए हैं। C H three, C H two, C H two, इसका आईयूपीएसी नाम तैयार कीजिए। साथ में आप C H three, C O, C H three, इसका आईयूपीएसी नाम तैयार कर लीजिए। अगला है कि कठोर जल को साबुन से उपचारित करने पर झाग के निर्माण को समझाइए। टोटल देखिए इसमें 3 प्रश्न पूछा था और तीन तीन नंबर, दो दो नंबर का था, इस प्रकार ये टोटल प्रश्न 6 नंबर का था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को आपको बताते हैं।
देखिए आपका अथवा में सवाल दिया है, ये भी आपका कितने नंबर का, छः नंबर का है। निम्नलिखित पर टिप्पणी आपको करना है। आप विकृति गंधिता हुआ, रेडॉक्स अभिक्रिया हुआ, एस्टीकरण अभिक्रिया, ये तीनों अभिक्रियाओं को आप जरूर इस पर टिप्पणी जरूर याद करके जाइए, ठीक है। हंड्रेड परसेंटेज इसमें से आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा प्रश्न, ठीक है। देखिए अब यहाँ से उपखंड ग स्टार्ट होता है, यहाँ पे इसके इंपॉर्टेंट सवालों को बता देते हैं, इन प्रश्नों को भी आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए प्रश्न आठ है कि जैव निम्न की निम्नकिरण और गैर जैव निम्नकरणीय पदार्थों के बीच अंतर आपको बताना है, उनके उदाहरण भी देना है। तो आप जैव निम्नीकरण क्या होता है और गैर जैव निम्नीकरण क्या होता है, इसे आप जरूर तैयार कर लीजिए। टोटल ये प्रश्न चार नंबर का रहने वाला है, आप इसे हंड्रेड परसेंटेज एकदम वायरल प्रश्न कह सकते हैं एकदम, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए नौ नंबर का, निम्नलिखित चित्र में अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम आपको बताना है। जैसे यहाँ पे जो लिखा है, यहाँ पे जो अंतःस्रावी ग्रंथियाँ ये कौन कौन सा है, इसके नामों को आपको लिखना है और तैयार करना है, ठीक है। देखिए इस चित्र में आपको ए कौन सा भाग दिखा रहा है, बी किसको दिखा रहा है, सी किसको दिखा रहा है, डी किसको दिखा रहा है, इन सभी के नाम को देख लीजिए और ये होता क्या इसके बारे में आप जरूर पढ़ लीजिए, ठीक है। अब आपके सामने अगला नंबर का देखिए सवाल क्या है, ये आपको पैराग्राफ टाइप दिया है, इसको पढ़ के इसी में से आपको आंसर दे, देना रहेगा। देखिए सवाल क्या है कि निम्नलिखित यहाँ पे गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों को उत्तर देना है। यह टोटल चार नंबर का प्रश्न है। आप इस गद्यांश को पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना रहेगा और इसी में से इसका आंसर देना रहेगा। इसकी व्याख्या इस तथ्य में निहित है कि मानव के सभी गुणसूत्र पूर्ण रूपेण युग्म नहीं होते। मानव में अधिकतर गुणसूत्र माता और पिता के गुणसूत्रों के प्रतिरूप होते हैं। इनकी संख्या बाईस जोड़ी होती है, परंतु एक युग्म जिसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं, जो सदा पूर्ण जोड़ों में नहीं होते। स्त्री में गुणसूत्र का पूर्ण युग्म होता है तथा दोनों एक्स होता है। स्त्री में क्या होता है, दोनों एक्स होता है, लेकिन पुरुष यानी कि नर में यह जोड़ा परिपूर्ण जोड़ा नहीं होता, जिसमें एक गुणसूत्र समान आकार का यक्स होता है तथा दूसरा जो होता है गुणसूत्र छोटा होता है, जिसे वाई गुणसूत्र कहते हैं। अतः स्त्रियों में यक्स यक्स तथा पुरुषों में यक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। क्या अब हम यक्स और वाई का वंशानुगत पैटर्न प्राप्त कर सकते हैं? ये आपका गद्यांश टाइप दिया है, इस पे आधारित दो प्रश्न पूछा है। लिंग निर्धारण वंशानुगत कैसे हो सकता है, तो यहाँ पैराग्राफ देख के उसमें से जो आंसर मिले आप इसका आंसर देना रहेगा। अगला है कि मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है, तो ये भी आपको इस पैराग्राफ में देख के इसका आंसर आपको देना रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से भी सवाल आप बोर्ड के एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला नंबर देखिए ग्यारह नंबर का सवाल जो तैयार करना है आपको कि मानव आहार नाल का आरेख बनाइए। तो आप आहार नाल का आरेख जरूर बना लीजिए, ठीक है, और उसमें निम्नलिखित भागों को नामांकित कीजिए। मुख कहाँ पे है, ग्रासिका कहाँ पे है, आमाशय कहाँ पे है, छोटी आंत आपको बनाना है, उसमें इसको दिखाना है, ठीक है। ये टोटल कितने नंबर का रहेगा, छः नंबर का प्रश्न रहेगा।
अथवा में दिया है कि स्त्री केसर आप फूल पत्ती वाला जो है तो उसमें स्त्री केसर का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र अब बनाना सीख लिए, उसमें परागनली की वृद्धि और बीजांड में उसके प्रवेश करते हुए दिखाइए। तो ये जितने भी आपको प्रश्न बताए एकदम इम्पॉर्टेंट हंड्रेड परसेंटेज आपको मैक्सिमम सवाल आपको बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम यही प्रश्न 29 फरवरी के विज्ञान के पेपर में देखने के लिए मिलेगा। तो जितने भी प्रश्न बताए हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। किसी भी प्रश्न में आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपको उसका आंसर आपको जरूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।